ऋषभ, जिन्होंने आईईएस में पांचवा स्थान देश में प्राप्त किया है, उनके पिताजी और उनके अंकल और उन्हीं के परिवार के बच्चे हमारे साथ में हैं।
देखिए, ये संभव तो ऋषभ के अथक प्रयास, अथक मेहनत और अथक पढ़ाई के कारण ही संभव हो पाया है। हालांकि हम लोगों ने भी अपना योगदान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी और उनको लगातार हमने इस चीज़ के लिए प्रेरित करा कि आपको कम से कम 10 से 12 घंटे रोज़ाना पढ़ाई करनी है और अगर आपको सफलता नहीं भी मिलती है तो हतोत्साहित नहीं होना है। उनके आउटडोर गेम्स पर हमने कभी पाबंदी नहीं लगाई। तो हमने कहा कि दिन में तो आप खेल के आइए, लेकिन शाम के बाद रात तक आपको पूरी पढ़ाई करनी है।
तो करीब कितने घंटे निकालते थे?
और ऋषभ ऋषभ 10 से 12 घंटे रोज़ाना कम से कम पढ़ता था।
हम देख रहे हैं सर कि जो स्टडी रूम बना हुआ है, यहाँ टीवी भी नहीं है, तो कैसे मतलब
जी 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 जी। ये सिर्फ ये सिर्फ इसलिए करा करा गया कि स्टडी रूम में अगर टीवी होता है तो बच्चे डिस्ट्रैक्ट होते हैं।
जी।
शाम के समय टीवी पर कार्यक्रम आते हैं और बच्चे फिर कहीं ना कहीं टीवी देखने की कोशिश करते हैं। बच्चों ने हमारा मान सम्मान बढ़ाया, ये सफलता हासिल करी।
कि ऋषभ ने इसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त मेहनत करी और हम लोगों ने उसका भरपूर सहयोग किया।
जी।
हमने शुरू से जब वो इंजीनियरिंग में थे, इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन कर रहा था, तभी से हमने उसको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स का पूरा उसका सहयोग किया। मैंने उसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, पूरे मैथमेटिक्स में भी उसका पूरा सहयोग किया और उसने हमारा पूरा अपनी मेहनत से काम किया और जिसकी वजह से आज आपके सामने वो
तो ये कोई कोचिंग भी इन्होंने ली या मतलब ऑनलाइन पढ़ाई करी, कैसे किया इसे?
इसने ये आईईएस के लिए मेड ईजी की कोचिंग ली थी और आई आईईएस मास्टर की से कोचिंग ली और फिर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ चली थी, वहाँ से इसने अपने इंटरनेट पे ही सारी कोचिंग की और मेहनत की इसने।
जी। तो अभी जो परिवार में जो बच्चे हैं उनके लिए भी कुछ कंपटीशन बढ़ गया होगा तो?
जी हाँ, पूरा कंपटीशन है, लेकिन हम लोगों ने इनके लिए ऐसा इन, ना तो कोई ऐसा इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पैदा किया है इनके अंदर, ना ही कोई ज़्यादा बहुत ज़्यादा सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। इनको अपने लेवल पे हम इन्हें तैयारी करा रहे हैं। प्रेशर इन बच्चों के ऊपर कोई नहीं डाला है, बस इन्हें एक रोल मॉडल दे दिया है हमने कि भाई ये आपका बड़ा ब्रदर जब इंडिया में फिफ्थ रैंक पे आ सकता है तो आप भी कम से कम फिफ्थ रैंक तो ला ही सकते हैं। और इन हमारे जो छोटे बच्चे हैं और इन सब में भी अभी से भावना आनी शुरू हो गई है कि हम अपने भाई से ज़रूर आगे निकलेंगे, तो ये हम लोगों के बहुत प्लस पॉइंट है।
तो ऋषभ का जो अगला लक्ष्य है वो क्या मान के चल रहे हैं आप?
ऋषभ का अगला लक्ष्य मेरे हिसाब से भगवान की कृपा से आईआरएस का होना है। वो आईआरएस में जाना चाहता है, इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज में।
जी। तो जैसे कि हमने जाना कि आईआरएस में वो जाना चाहते हैं और आईईएस में पांचवा रैंक लेकर आना ही एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है। श्रीपाल तेवतिया, ईटीवी, बुलंदशहर।